अस्सलाम वालेकुम आज हम लेके आए बहुत ही मज़ेदार से chicken malai cutlet की रेसिपी। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बनाने में उतने ही आसान है। तो यहाँ पर हम आपको एक तोड़ कर भी दिखा देते हैं। ऊपर से अच्छे से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और चीज़ी सा फ्लेवर रहता है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलो आज हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में डाल देंगे दो टेबलस्पून भरकर तेल। अब इसके अंदर जाएगा एक चाय का चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। बहुत ज़्यादा अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डालेंगे क्योंकि मसाले इसमें थोड़े से कम जाएंगे और चीज़ का फ्लेवर इसमें बहुत ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे हम चिकन। श्रेड की हुई चिकन है, ये हमने बॉईल कर कर श्रेड किए हुए हैं। ये 200 ग्राम चिकन है। चार से पाँच हमने लिए है हरी मिर्ची। हल्का सा स्पाइसी बना देंगे हम। अगर आपको तीखा कम पसंद हो तो हरी मिर्ची कम डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को हमारे एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पर अच्छे से हमने मिर्ची, अदरक, लहसुन का पेस्ट और चिकन को मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर बाकी चीज़ें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ चम्मच के करीब काला मिर्ची डाल दी है। एक चम्मच भर कर हमने डाला है चिली फ्लेक्स। अब इसी के अंदर डाल देंगे हम आलू। तो चार आलू लिए थे हमने मीडियम साइज़ के और इसको हमने अच्छे से बॉईल कर लिया था और आलू को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब इसके अंदर नमक डाला है हमने तकरीबन एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, आप आपके टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अंदर चीज़ भी डालेंगे तो नमक थोड़ा सा एहतियात से डालें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा इतने ही मसाले हमने डाले हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होता है। तो ये इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से मिक्स कर कर इसकी हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे ये। तो यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से चिकन और आलू अच्छे से मिक्स हो चुका है ना। तो गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा करने वाले हैं। तो कोई भी बर्तन में आप डालकर इसे ठंडा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से ठंडा कर लिया है, यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसके अंदर डालेंगे हम हरा धनिया। तो अच्छा खासा हरा धनिया एक से डेढ़ टेबल स्पून के करीब डाल देंगे। यहाँ पे हमने चीज़ क्यूब लिया है, ये हमने पाँच लिया है और उसको हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, तो ये भी डाल देंगे। अब दो टेबल स्पून भरकर हम डालेंगे फ्रेश क्रीम। तो ये मार्केट वाली फ्रेश क्रीम यूज़ करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़कर आता है। तो ये दो टेबल स्पून हमने डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा ना स्टिकी रहता है तो आप हाथों को तेल लगा सकते हैं और इसको मिक्स कर लेते हैं। अब हमने हाथों को अच्छे से तेल लगा लिया है। अब इसकी हम टिक्कियाँ बना लेंगे। जितनी आपको साइज़ चाहिए ना उस हिसाब से आप छोटे बड़े टिक्की बना सकते हैं इस तरह से।
तो हाथों को तेल लगाकर या पानी लगाकर ही टिक्कियाँ बनाएं, स्टिकी रहता है ना ये, इसके लिए हाथों को चिपक सकता है। तो यहाँ पर इस तरह से हम सारी टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो हमने 16 से 17 कटलेट बना लिए हैं। अब इसको हम साइड में रखेंगे और इसके लिए हम स्लरी बनाएंगे। तो हमने मैदा लिया है और उसको पानी डालकर अच्छे से घोल बना लिया है पतला सा। और यहाँ पर हमने ब्रेड क्रम लिया है। पेंको का ब्रेड क्रम मैं यूज़ कर रही हूँ, आप नॉर्मल वाला ब्रेड क्रम भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने मैदे के घोल में कटलेट डाल दिया है। अब इसको हम ब्रेड क्रम लगा लेंगे, अच्छे से कोट कर लेंगे। स्लरी लगाने से है ना हमारे जो कटलेट है ना अच्छे से वाइट दिखते हैं, काफ़ी ज़्यादा वाइट लगते हैं, अंडे से थोड़े से येलोइश लगते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कटलेट हमारा रेडी हो गया है। इसी तरह हम बाकी सारे कटलेट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो सारे कटलेट हमने बना लिए हैं और यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल वाइट दिख रहे हैं ना। अब इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं और जितनी ज़रूरत हो उतना फ्राई भी कर सकते हैं। तो हम शैलो फ्राई करने वाले हैं। तो तेल हमने गरम कर लिया है। जितने कटलेट हमारे आएंगे फ्राई पैन में उतने हम फ्राई करते जाएंगे। इसको अच्छे से गोल्डन कलर होने के बाद इसकी साइड्स हम पलट लेंगे। तो यहाँ पर अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है कटलेट में, तो साइड्स हमने पलट ली है और दूसरी साइड से भी अच्छा सा गोल्डन और क्रिस्प होने देंगे। कटलेट के लिए जब हम स्लरी यूज़ करते हैं ना और ब्रेड क्रम, तो ज़्यादा क्रिस्पी होता है, अंडे से इतना ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं उलट पुलट कर हम दोनों तरफ से अच्छे से कटलेट को फ्राई कर रहे हैं। यहाँ पर हमारे कटलेट दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इसको हम निकाल लेते हैं। किसी भी पेपर टॉवल पर, टिश्यू पर आप निकाल सकते हैं और इसको हम सर्व कर लेंगे केचप के साथ। तो यहाँ पर बहुत ही मज़ेदार से हमारे malai cutlet बनकर रेडी है। तो आप भी ज़रूर बनाकर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।